कासी मरत जन्तु विलोकी जासु नाम वलकर हुँ विसोकी सोई प्रभु मोर चराचर स्वामी रगुबर सभ और अंतर जामी हे पारवती जिनके नाम के बल से काशी में मरते हुए प्राणे को देखकर मैं उसे राम मंत्र देकर शोक रहित कर देता हुँ मुक्त कर देता हुँ वही मेरे प्रभु रगु श्रेश्र श्री राम चंद्र जी जड़ चेतन के स्वामी और सब के हिर्दे के भीतर की जानने वाले हैं बिवसभु जासु नाम नर कही जनम अनेक रचित अग दही सादर सुमिरन जेनर करही भववार दिगोपद इवतरही बिवस होकर बिना इक्षा के भी जिनका नाम लेने से मनुष्यों के अनेक जनमों में किये हुए पाब जल जाते हैं फिर जो मनुष्य आदर पूर्वक उनका इस्मरन करते हैं वे तो संसार रूपी दुस्तर समुद्र को गाय के खुड से बने हुए गड़े के समगान अर्थार बिना किसी परिश्रम के पार कर जाते हैं राम सो परमातमा भवानी तेह भ्रम अती अविहित तववानी अससंसे आनत उर माही ज्यान विराग सकल गुन जाही हे पारवती वही परमातमा श्री राम चंद्र जी है उनमें भ्रम देखने में आता है तुम्हारा ऐसा कहना अत्यंत ही अनूचित है इस प्रकार का संदे मन में लाते ही मनूशे के ज्यान बैराग्य आदी सारे सदगुन नश्ट हो जाते हैं सुनी सिव के भ्रम भंजन बचना मिटी गए सब कुतरक के रचना भई रगुपती पद प्रीती प्रतीती दारुन अस्संभावन भीती शिव जी के ब्रह्म नाशक बचनों को सुनकर पारवती जी के सब कुतरकों की रचना मिट गई श्री रगुनाद जी के चर्णों में उनका प्रेम और विश्वास हो गया और कठिन असंभावना जिसका होना संभव नहीं ऐसी मिथ्या कल्पना जाती रही पुनी पुनी प्रभुपद कमल गही जोरी पंकरु हुपानी बोली गिरिजा बचनवर मनहु प्रेम रससानी सियावर राम चंद्रपद जैशर्णम मंगल भवन मंगल हारी द्रवाव सुदशरत अजिर बिहारी वीन दयाल विरद संभारी हरहु नाथ मम संकट भारी बार बार स्वामी शिपजी के चरन कमलों को फकड़ कर और अपने कमल के समान हातों को जोड़ कर पारवती जी मानो प्रेम रसमे सान कर सुन्दर बचन बोली जैसी अराम